सच में यार ये कुरोना के बाद तो जैसे सूना पड़ गया था से निमागर ऐसा लग रहा था कि अब बड़े स्टार यान की जैसे कि हमारे भायजान सल्मान खान कि फिल्म आएगी या नहीं आएगी एक बहुत बड़ा कोशन माग था OTT रिलीज हो रही है या क्या हो रहा है भला अब फाइनली भाई ने हमको दे दिया है सबसे बड़ा तौपा इद से पहले हमें इदी डे डाली और बोल दिया है कि आ रहे हैं हम मैं आपका यारो का यार आपका होस हैं दोस्त राहुल बोज चैनल को फड़ा फट सबस्क्राइब कर लीजे मेरा अपना नया चैनल है ठेर सार प्यार जरूर दीजिए दोस्तों आप लोगों को बताना चाहता हूं कि भाई सलमान खान जो हैं पिछले कुछ सालों से कंटिन्यूसली एक फिल्म को शूट कर रहे थे और वो थी टाइगर हूं टाइगर 3 फाइनली दोस्तों हम सबके सामने आने वाली है और उसकी रिलीज डेट आउट हो चुकी है यश्राज बहुती स्मार्ट तरीके से प्रोमोज रिलीज कर रहे हैं और आप लोगों को बता दू कि जहां उन्होंने शारुखान सहाब की पठान को रिलीज किया था उसकी डेट अनॉंसमेंट की थी 25th January 2023 उसके बाद जयज बहुत जोरदार का रिलीज किया था उन्होंने जो कि इसी साल रिलीज हो रही रनवीर सिंग की और अब बारी है टाइगर की सिनिमा घरों में घुराएगा टाइगर जहां और आपको पता है डेट क्या है डेट है 21st April 2023 वाउव सलमान सहाब बहुत ज़्यादा चार्मिंग लग रहे हैं तो क्या है कि केट्रीना कैफ अपने आक्शन सीन्स की रिहर्सल कर रही है मतलब की जोया का क्यारक्टर है और वहाँ पर हम लोग देखते हैं यह अपना टाइगर सोया हुआ है उसने एकदम काफिया ओर रखा है में इतना इंतिजार करना पड़ेगा मतलब एपरिल तक का इंतिजार करना पड़ेगा बापरे बाद सो ऐसे में दर्शको यह एक नया टीजर रिलीस किया है इसे देखकर अइसा लग रहा है कि सल्मान खान के ट्रीना कैफ जो करेंगे इसमें कामना जो हुआ होगा इसे बीड़ेगा इस इंटर्नल डीटेल यह है कि सल्मान सहाब ने शारुकान की फिल्म अपना यह वाली पठान उसमें जो है कैमियो भी किया और एक कॉमें सेक्शन में जाएं और फट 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 बताएं और बने रहें चैनल के साथ देखते रहें मेरा अपना चैनल धेर सारा प्यार दीजिए अब तक आपने दिया है और आपको इसी तरीके की चटपटी बाते बताता रहूंगा बाइबाइब 21st April 2023